जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes. और हम लोग पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के अंदर। अभी देखो एक छोटा सा इफेक्ट होता है, आपने शायद उसका नाम सुना हो, Kick Back. नाम सुना है? कितने बच्चों ने नाम सुना है इसका, Kick Back का? हम्म, नहीं सुना? चलो खैर कोई बात नहीं, मैं सुनाता हूँ ना आपको Kick Back, है ना। अब देखिए Kick Back बेसिकली होता क्या है, है ना। Kick Back बेसिकली आपके पास क्या है, होता क्या है ये हम समझते हैं। Kick Back आपके होगा क्या, अब देखना होगा जब भी आपका आ, कई बार देखा होगा सूचक जो है वो नेगेटिव रीड करता है। जब आप दो वाट मीटर पढ़ रहे थे तो दो वाट मीटर विधि के अंदर जैसी पीयर पावर फैक्टर का वैल्यू पॉइंट पांच है ना, और पॉइंट पांच से नीचे होता है, वैसे ही एक रीडिंग आपके एक वाट मीटर जो है वो नेगेटिव पाठ्यांक पढ़ना चालू कर देता है। मतलब पढ़ना उसको क्या है, ये देखो उसको पढ़ना कैसे, यहां से घूम के यहां जाएगा। पढ़ना कैसे, ये जीरो है, ये उसका एफएसडी है, तो यहां से रीड करके यहां जाएगा, है ना। आपने जैसे चालू किया एक वाट मीटर आपकी रीडिंग नहीं दिखा रहा, है ना। आपने दोबारा आपके पास चालू किया उसको तो वो ये ऐसे हिला था। अब चूंकि इधर जाने की जगह नहीं थी ना, इसलिए इधर जा नहीं पाया, है ना, बाकी हिला जरूर था। और अगर आपने शुरू में आपकी नजर पड़ गई वहां पे, तब को तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें Kick Back दोष है। और अगर आपकी नजर नहीं पड़ी तो फिर आपको नजर नहीं आएगा कि इसमें Kick Back दोष है। कई बार लैब में आपकी वर्कशॉप में लड़का कंप्लेन करता है, गुरुजी ये वाट मीटर नहीं चल रहा, ठीक है, क्योंकि वो आखिरी में देखता है। अब जैसे उसने सर्किट चालू किया, ये हल्का सा हिल, हलचल हुई, बस इधर हिला और वापस अपनी जगह पर आ गया, इधर जा ही नहीं सकता वो, है ना। तो ये इधर की तरफ चिपका हुआ है बस, है ना। तो this is the kick back. तो हम क्या कहते हैं कि दो वाट मीटर विधि में पावर फैक्टर का वैल्यू पॉइंट पांच से आपके पास क्या होता है, कम होता है, तो एक वाट मीटर जो है वो नेगेटिव पाठ्यांक देता है, है ना। दो वाट मीटर विधि आपने नहीं पढ़ी है, मैं आपकी जानकारी बता दूं कि दादा ब्लॉन्डल हमसे बोल के गए थे कि एन फेजों में शक्ति मापन के लिए N minus one watt meter का प्रयोग किया जा सकता है, है ना। ये दादा ब्लॉन्डल ने हमें उनकी ब्लॉन्डल थ्योरम में बताया था। अब आप देखो, अगर एन फेजों में पावर कंजप्शन मेजरमेंट के लिए आप n minus one watt meter लगा सकते हो, तो आप बताओ अगर एन की वैल्यू तीन कर दूं, क्योंकि हमारे फेज कितने हैं, तीन, है ना, तो यहां पर आपके पावर मेजरमेंट के लिए तीन माइनस एक बराबर दो वाट मीटर लगेंगे कि नहीं लगेंगे, है ना। और यहीं से ये मेथड निकल कर आया टू वाट मीटर मेथड।
है ना। अब देखो टू वाट मीटर मेथड में क्या था भैया, दो वाट मीटर हमें दो फेजों में इस प्रकार लगाने हैं कि उनकी सीसी उन फेजों के आपके पास सीरीज में हो और दोनों का प्रेशर कॉइल जो है वो जो तीसरा वाला फेज है उस पर जाकर उभयनिष्ठ होता हो, इसे दो वाट मीटर विधि कहते हैं। दो वाट मीटर विधि में शक्ति मापन जब हम करते हैं तो पीटी आपके पास क्या आता है, P1 plus P2 आता है, यस, है ना? या तो ये लिखा हुआ होगा या फिर आपके लिखा होगा WT, मतलब total wattage of three phase system, ये आपके पास होगा W1 plus W2, मतलब दो वाट मीटर जो है वो रीडिंग देते थे, है ना। अब इसमें पता है दो वाट मीटर विधि में पावर फैक्टर का जो रोल है वो आपको पता होना चाहिए। दो वाट मीटर विधि हम कब प्रयोग करते हैं, बोले गुरुजी दो वाट मीटर विधि का उपयोग हम संतुलित और असंतुलित दोनों भार की अवस्था में कर सकते हैं। संतुलित भार हो तो भी कर सकते हैं, असंतुलित भार होगा तो भी हम दो वाट मीटर विधि का प्रयोग कर सकते हैं। ये खास बात थी, है ना, क्योंकि हमने यहाँ पर पढ़ी थी एक वाट मीटर विधि, है ना, दो वाट मीटर विधि, तीन वाट मीटर विधि। एक वाट मीटर विधि में बोला था कि आपके पास जो भार है उसका संतुलन होना बहुत जरूरी है, तभी जाके लगेगी, अदरवाइज नहीं लगेगी। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर भार असंतुलित हुआ तो क्या हमारी आपके पास क्या है ये मेथड नहीं लगेगा? बोले हाँ साहब नहीं लगेगा, बेकार है, हमारा तो लोड वैसे बैलेंस नहीं होता, है ना। तो फिर हमने कहा कि यार अगर असंतुलित भार की अवस्था है तो तीन वाट मीटर लगा दो, है ना। असंतुलित भार की अवस्था है तो हर आपके पास क्या है रेस्पेक्टिवली फेज में एक वाट मीटर लगा दो और पावर जो आपके मेजरमेंट कर रहे हो वो आप कर सकते हो। बोले यार तीन वाट मीटर की जगह क्या कम नहीं हो सकते वाट मीटर? तो बोले हाँ वाट मीटर कम हो सकते हैं। ब्लॉन्डल ने कहा ऐसा कर लो तो वाट मीटर एक कम हो जाएगा आपका, और दो वाट मीटर से आप पावर आपके पास क्या नाप सकते हो बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड दोनों लोड की अवस्था में, है ना। अच्छा यहाँ पर आपको याद होगा अगर आपने ये मेथड पढ़ा है कॉलेज टाइम पर, तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपने पढ़ा है, और नहीं भी पढ़ा है और मेरा लेक्चर सुन रहे हो तो बहुत कुछ चीजें आपको समझ में आ गई होगी। पहले पढ़ा है, धुंधला धुंधला याद है तो रिवाइज भी हो जाएगा, और समय आने पर मैं आपको पढ़ाऊंगा भी, है ना। तो चीजें बहुत बार आपके सामने से गुजरेगी, बस आप आंख कान नाक खोल के रखना, समझ रहे हो ना। ये नहीं कि आपकी आंखों के सामने से चीजें निकले और आपको दिखे ही नहीं, मैं आपसे बोलूं सुनो सुनाऊं कोई चीज और आप गौर से सुन ही ना पाओ उस चीज को। अभी मैंने बहुत सारी चीजें बताई है जो आपको ध्यान रखनी है। अब आप देखना यहाँ पर आपके पास क्या हुआ था, पीएफ के ऊपर एक पूरी टेबल बनी थी, तो मुझे लगता है कि वो टेबल एग्जाम में हॉल में घुसने से पहले हर बच्चे को याद होनी चाहिए। उसमें ये बोला गया था कि अगर पीएफ का वैल्यू आपके एक होगा तो दोनों वाट मीटर की पाठ्यांक क्या होंगे, पीएफ का वैल्यू एक से कम होगा तो दोनों वाट मीटर का पाठ्यांक आपके क्या होगा, पॉइंट पांच होगा तो दोनों वाट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा, पॉइंट पांच से कम होगा तो दोनों वाट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा, जीरो होगा तो आपके दोनों वाट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा, है ना। पांच पॉइंट आ गए, एक आपके पास एक पर।
दूसरा मैंने क्या बोला है, पॉइंट पांच से अधिक और एक से कम पर। तीसरा मैंने बोला है पॉइंट पांच पर। चौथा पॉइंट मैंने बोला है पॉइंट पांच से कम पर। और आखिरी पॉइंट, पांचवा पॉइंट मैंने बोला है आपके शून्य पीएफ पर, जीरो पावर फैक्टर पर रेस्पेक्टिवली W1 और W2 की रीडिंग क्या होगी, है ना। ऐसे पांच आपके पास पॉइंट बनते हैं। और यहां से अगर देखें फॉरवर्ड और रिवर्स, और अगर एंगल सम्मिलित कर दिए जाए तो टोटल बनते हैं पंद्रह प्रश्न। कितने? पंद्रह। न्यूमेरिकल अलग से आते हैं, है ना, वो अलग आपको गिफ्ट हैम्पर के रूप में दिए जाते हैं बीच बीच में, है ना। बाकी पंद्रह तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, तो वो टेबल आपको लर्न करके जानी होती है, और आपने मिड टर्म वगैरह में गए होंगे तो याद भी की होगी, आप सब अच्छे बच्चे हो, है ना, पक्का पक्का आपने याद की होगी। तो अभी हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं उस टेबल की। तो अभी ये तो मुझे नहीं चाहिए, मैं उस टेबल पर आ जाता हूँ यार फटाफट। <clears throat> हाँ, उस टेबल में हमने क्या कहा था, पॉइंट पांच पर, पॉइंट पांच पर एक विशेष घटना घटी। क्या घटना घटी? बोले पॉइंट पांच पर एक वाट मीटर ने जो है जीरो रीडिंग देना चालू हो गया, सभी के कान खड़े हो गए, ये क्या हुआ? पावर मेजरमेंट तो हो रहा है लोड पे, फेज पे, लेकिन इस वाट मीटर ने जीरो रीडिंग कैसे दी, है ना। जैसे हमने पावर फैक्टर की वैल्यू को पॉइंट पांच से कम किया, है ना, वहां हमें एक और बहुत आपके क्या है अद्भुत घटना देखने को मिली। क्या? बोले जो आपके पॉइंटर स्केल के ऊपर ऐसे सीधे घूमना था, है ना, ऐसे करके ऐसे घूमना था, वो पता है ऐसे घूम गया, है ना, वो आपके ऐसे घूम गया, क्लियर। और इसको हमने क्या कहा, Kick Back. तो हमने क्या कहा, Kick Back, है ना। अब बोले Kick Back रीडिंग तो लेनी है, है ना, क्योंकि फिजिकली मुझे पता है ना कि मैंने इस पेज पे लोड लगा रखा है, ये रहा लोड, है ना, ये नहीं पड़ रहा, लोड तो ये रहा, ये नहीं पड़ रहा, है ना, ये क्या दे रहा है, Kick Back. फिर बात उठी यार Kick Back से आप एक्चुअल रीडिंग कैसे लोगे, है ना। Kick Back दोष समझ में आ गया ना, दोष क्या कर रहा है ये, है ना, ये रीडिंग हो, रीडिंग है बट रीडिंग पढ़ नहीं रहा है, पॉइंटर अपोजिट डायरेक्शन में घूम रहा है, और पॉइंटर से आपके पास क्या, पॉइंटर को धनात्मक दिशा में घुमाने के लिए और आपके वाट मीटर से पाठ्यांक लेने के लिए हम क्या करते हैं, आपके सीसी और पीसी में एक की कॉइल को रिवर्स कर देते हैं, है ना, सीसी और पीसी में से किसी एक कॉइल को रिवर्स कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पर विवाद उठ जाता है। <clears throat> क्या एक टेक्नीशियन कहता है पीसी को रिवर्स कर दो। आप किताबें खोलना, आपको अलग अलग किताबों में देखने को मिलेगी अलग अलग चीजें। जब आप टेक्नीशियन या प्रायोगिक किताबों की तरफ जाते हो ना, तो आप मुझे सिंपल बताओ, जब भी एक टेक्नीशियन घरों में काम करने आता है तो वो कोशिश यही करता है कि सप्लाई को बाधित किए बिना चुपचाप अपना काम करके चला जाए। यस और नो?
मैक्सिमम एफर्ट उसके यही होते हैं, है ना। तो जितने भी अब अनुभवी अनुदेशक गण थे उनके हिसाब से उन्होंने ये लिखा कि आपके प्रेशर कॉइल को रिवर्स करके, लेकिन ध्यान रखना हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखना पड़ेगा, किसी की फैसिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना नहीं पड़ेगा कि साहब नाराज हो जाएंगे, लाइट नहीं जानी चाहिए, है ना। भले आपके पास क्या इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो मेथड सही है या नहीं है, वैसे इलेक्ट अगर आप सहूलियत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, फटाफट काम करने के हिसाब से देखें तो तो क्या होगा, कुछ मत करो, पीसी को रिवर्स कर दो, आपके पास क्या होगा, Kick Back खत्म हो जाएगा और वो आपको धनात्मक पाठ्यांक देना चालू कर देगा। कौन? वो पॉइंटर जो Kick Back कर रहा है, है ना। लेकिन इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्रेशर कॉइल के टर्मिनल को आप रिवर्स नहीं करोगे, आप क्या करोगे, सीसी के कॉइल मतलब धारा कॉइल को उत्क्रमित करके, मतलब रिवर्स करके सही पाठ्यांक प्राप्त करो। बात समझ में आ गया? वैसे इसका सही विकल्प जो है वो आपके पास होगा करंट कॉइल को रिवर्स करके, है ना। प्रेशर कॉइल जो है वो गलत है, और प्रेशर कॉइल वाला जो उत्तर दिया गया है वो ज्यादातर दिया गया है आप लोगों की आईटीआई वाले जो अनुभवी अनुदेशक गण नहीं होते हैं क्या, प्रैक्टिकल वाले जो आपके जो राइटर हैं उनकी उन्होंने दिया हुआ है। इंजीनियरिंग के एक भी राइटर ने उठाकर ये नहीं दिया है कि आपके पीसी को चेंज करके। वो कहते हैं सीसी और पीसी में चेंज कर सकते हो, रीडिंग ले सकते हो, बट ज्यादा कन्वेनियंट आपके मतलब ज्यादा आपके सही जो है वो क्या रहेगा, आपके धारा कुंडल को रिवर्स करके हो, प्रेशर कॉइल को नहीं करना है, ठीक है ना। बात समझ में आ गई? चलो, तो Kick Back क्या होता है, दो वाट मीटर विधि है ना, एक वाट मीटर का ऋणात्मक पाठ्यांक देना या शून्य पोजीशन से आपके पास क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में घूमना, क्या कहलाता है, Kick Back कहलाता है, है ना, Kick Back कहलाता है। प्रभाव क्या पड़ता है, है ना, हम क्या करते हैं, पाठ्यांक लेने में असमर्थ हो जाते हैं कि वाट मीटर चल ही नहीं रहा है प्री कैलिब्रेटेड स्केल पर, इसलिए हम लोग आपके क्या है, रीडिंग लेने में असमर्थ हो जाते हैं। निवारण में क्या पढ़ोगे, निवारण में हम पढ़ेंगे कि आपके पास क्या है, सीसी या पीसी में एक ही टर्मिनल को रिवर्स करके, एक को उत्क्रमित करके आपके सही पाठ्यांक प्राप्त किया जा सकता है, किंतु धारा कुंडल को उत्क्रमित करना आपके पास इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर होता है। क्लियर? ऐसे लिख के जाएंगे अपन सारा का सारा, है ना। कि कई राइटर है भाई साहब, इस क्वेश्चन के अंदर आपको बहुत जगह जगह पर आपके दिक्कत मिलेगा। कोई आपको राइटर बताएगा ये, ये बताएगा दोनों दोनों, है ना। लड़के ले आते हैं भाई साहब, किताब खोल लोगे भी देखना, थोड़े समय लाइब्रेरी पढ़िए नीचे, मैं बच नहीं सकता, है ना। अगर यहाँ मैंने एक ही बता दिया तो, तो आप बोलोगे देखो ये किताब रही, है ना। फिर आप आपके पास क्या किताब खोलोगे, देखो ये रही है किताब। फिर उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, है ना, हमें किसी ना किसी एक को तो आधार मानना पड़ेगा ना। बस वही चीज बोलना चाह रहा हूं मैं, तो अपन जबरदस्ती कंफ्यूज भी ना हो, दोनों से ही हो रहे हैं और ये आंसर आपका ये रहेगा, है ना। चलो लिखवाता हूँ Kick Back क्या होता है। दो वाट मीटर विधि में लिखना चालू कर दो भाई साहब, है ना। दो वाट मीटर विधि में, दो वाट मीटर विधि विधि में, दो वाट मीटर विधि में, अच्छा बताओ Kick Back रेस कब होता है, कब आता है Kick Back? यार इन सबसे गुड मॉर्निंग नहीं किया मैंने बातों बातों में। Anurag good morning, Mahendra Meena good morning, Vijay Malav good morning और पूजा डांगी आपको भी गुड मॉर्निंग। विजय मालव बोल रहे हैं, यस विजय, विजय बोल रहे हैं सुना है सर Kick Back वाट मीटर में Kick Back होता है, है ना। तो बस हम उसी दोष के बारे में बात कर रहे हैं विजय मालव। चलो हम सारे के सारे दोष एक जगह लाके रखने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि पक्का इनसे क्वेश्चन निकल कर आएगा, है ना। और मैं चाहता हूं कि सारे दोष आपके सामने ऐसे बिल्कुल फ्लैशबैक की तरह आ जाए, फिर मजा आ जाए। एग्जाम हॉल में जब वो आएंगे ना सारे के सारे तो आपको मजा आ जाएगा। आपको जब वो क्वेश्चन आएगा ना तब डीजे सर जरूर याद आएंगे कि हाँ यार सर ने पढ़ाया था, इसके ऊपर काफी बढ़िया लेक्चर हुआ था हमारा। हाँ, दो वाट मीटर विधि में जब, जब पावर फैक्टर है ना, जब शक्ति गुणांक, शक्ति गुणांक का मान, दो वाट मीटर विधि शक्ति गुणांक का मान आपके 0.5 से कम होता है, होता है तो एक वाट मीटर पाठ्यांक लेने में असमर्थ हो, है ना। तो एक वाट मीटर पाठ्यांक, पाठ्यांक लेने में, एक वाट मीटर पाठ्यांक लेने में असमर्थ, असमर्थ हो जाता है, हो जाता है। तभी तो बुजुर्गों ने कहा है कि पावर फैक्टर का मान अधिक होना चाहिए, पावर फैक्टर का मान अधिक होना चाहिए। अरे बूढ़े बुजुर्ग क्यों बोलते हैं? अभी टीचर भी कहते हैं कि सिस्टम का पावर फैक्टर अच्छा होना चाहिए। सिस्टम का पावर फैक्टर अच्छा क्यों मांग रहे हो, है ना? कुछ ना कुछ गड़बड़ था सिस्टम का पावर फैक्टर कम होने से, तभी तो आप अच्छा मांग रहे हो, है ना। तो आपके पास असमर्थ हो जाता है तथा ऋणात्मक दिशा में प्रारंभ कर देता है, है ना। तथा ऋणात्मक, ऋणात्मक दिशा, दिशा में घूमना प्रारंभ कर देता है, प्रारंभ कर देता है तथा ऋणात्मक दिशा में घूमना प्रारंभ कर देता है। इसे, इसे Kick Back, Kick Back है ना कहते हैं, इसे Kick Back कहते हैं। तो अभी आपको Kick Back समझ में आ गई है, है ना। ये सलमान खान वाली किक नहीं है, ये इलेक्ट्रिकल वाली किक है। और ये किक आपको समझ में आ गई होगी कि यहाँ Kick Back हो रही है वापस, तो इसे Kick Back कहते हैं। क्लियर? तो पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया, दो वाट मीटर विधि बेसिकली क्या है और दो वाट मीटर विधि में Kick Back कैसे करेगा हमारा इंस्ट्रूमेंट, है ना। चलो Kick Back उसने कर दिया।
अब हम बात करते हैं बैक जो है वो होना प्रारंभ हो गया। अभी Kick Back का प्रभाव क्या पड़ेगा, ऋणा पाठ्यांक लेने में आपके असमर्थ हो जाते हैं, पहली चीज तो, है ना। प्रभाव की बात कर दे अगर अपन, तो प्रभाव, प्रभाव आपको समझ में आ रहा है कि आपके पास पाठ्यांक लेने में असमर्थ हो जाते हैं, पाठ्यांक आ, आ, नहीं आता, वास्तविक पाठ्यांक, वास्तविक पाठ्यांक, पाठ्यांक आपके प्राप्त नहीं होता, प्राप्त नहीं होता है, होता है, ठीक है ना। अभी हम निवारण की भी बात कर लेते हैं, आपको बता लिया सभी ने निवारण। तो निवारण में हम क्या बोलेंगे, यहाँ पर आपके पास निवारण बोलो, निवारण बोलो यार फटाफट। हाँ, सी होती करंट कॉइल, तो ये आपके पास क्या सीसी तथा पीसी है ना, तथा पीसी में से, में से किसी एक, है ना, एक कॉइल को आपके उत्क्रमित करके, उत्क्रमित, उत्क्रमित मतलब रिवर्स, रिवर्स करके वाट मीटर, वाट मीटर से सही पाठ्यांक प्राप्त करते, सही पाठ्यांक प्राप्त करते हैं, प्राप्त करते हैं। अब देखो, एक तो आपके पास क्या चॉइस मैंने ये और एक ये सीसी आपके करंट कॉइल है ना, धारा कुंडल जिसको बोलेंगे। पीसी आपके पास क्या है, प्रेशर कॉइल, क्योंकि हम विभव कुंडल बोलेंगे, है ना। तो यहाँ पर आपके पास क्या है, ये पॉइंट तो मैंने एक जनरल पॉइंट आपको लिखा दिया कि हाँ ऐसा होगा यार, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट देखना, हम बात करेंगे वैद्युतिक दृष्टिकोण से। आप ध्यान रखना, ये जो है ये आपके पास आपने इसको क्रॉस करना है, ये नहीं करना है, है ना, हम ये करेंगे। तो यहाँ बात करेंगे आपके पास क्या है, इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। तो अपन आपके पास क्या है, वैद्युतिक, हिंदी में लिख रहा हूं, वैद्युतिक दृष्टिकोण से, दृष्टिकोण से धारा कुंडल, धारा कुंडल, धारा कुंडल है ना, करंट कॉइल, धारा कुंडल करंट कॉइल के धारा कुंडल करंट कोयल के सिरों को सिरों को उत्क्रमित किया जाना चाहिए, है ना, किया जाना चाहिए। क्लियर? आपको पता ना, लोग आसान काम करना चाहते हैं, इस सिस्टम में लॉस हो कोई फर्क नहीं पड़ता, सिस्टम को हो रहा है यार, उसको थोड़ी हो रहा है, तो टाइम बच रहा है, है ना। तो सबसे पहले क्या करेगा, प्रेशर को चेंज करेगा। लेकिन अगर मान लो आपके पास क्या है, सिस्टम वोल्टेज बहुत ज्यादा है, तो फिर इसको रिकमेंड नहीं करेंगे, है ना। आप क्या करोगे, सिस्टम इंटरप्ट करोगे, करंट कोयल रिवर्स करोगे और then उसके बाद आपके सिस्टम से पावर जो है मेजर करोगे। विजय वालों ने पहले बता दिया पॉइंट पाँच से कम आने पर Kick Back आता है, है ना। चलो क्लियर है बात यहाँ पर, है ना। तो ये आपके पास क्या हो गया, धारा कुंडल। कम से कम जो मेरी क्लास में बैठा हुआ है ना, अभी यहाँ पढ़कर गया है ना, वो लड़का हट जाएगा कि नहीं यार करंट कॉइल को रिवर्स कर कर हम क्या करेंगे, Kick Back को सही करते हैं। बात समझ में आ गई, Kick Back, Kick Back समझ में आ गया, क्लियर। I hope आज की क्लास आपको समझ में होगी। और अगर आप इस क्लास में अभी तक बने हुए हैं, मतलब ये क्लास आपको अच्छी लगी, अगर ये क्लास अच्छी लग रही है ना, तो दिल की बात लाइक के जरिए हम तक, और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट भी ड्रॉप कीजिए। आपका एक सिंगल कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करेगा, मुझे बहुत ऊर्जा से भर देता है, है ना। और आपके साथ और ज्यादा काम करने आपके क्या करता है, मेरे को प्रेरणा देता है। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें जो है वो हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और याद जरूर। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।